तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहां पर मैंने M8MDVS को connect कर लिया है open भी कर लिया है और यहां पर pin लगा दिया है और इस pin को मैंने अपने system के साथ में यहां पर connect कर लिया जोड़ लिया है USB के साथ में तो अब M8M में आपको इस परकास से on कर लेना है करने के बाद में आपको यहां से एंसे प्रेस करना है फिर यहां पर कैंसल बटन को फ्रेस करना है जैसे यह मैत Свकू करोगे तो इस के अंदर इस प्रकाद के पॉप पह ड़ेगा तो आमको यहांपर वह याँ फ्रेंट्स नमस्कार मेरा नाम जस्राज और आप देख रहे हैं आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको M18 डिवैस जो हमारी माइक्रो एटिम डिवैस है उसको अपने सिस्टम के अंदर कैसे इस्टॉल करेंगे कैसे यूज करेंगे कैसे M18 डिवैस का सौफ़एर इस्टॉल करेंगे पूरा प्रोसेस मैं इस वीडियो के अंदर लाइव बताऊँगा तो इस वीडियो का आप सुरूश लेकर लाज तक पूरा जरूब देखें और आपके मन में कोई भी स्वाल आज है तो आप कमेट करके पूश सकते हैं तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर डिजी पी लाइट पोर्टल को ओपन कर दिया है और आपको सौफ़एर है इसी पोर्टल से डाउनलोड करना है या मैं डिस्क्रिप्शिन में लिंक दे दूँग तो आपका Google Chrome ब्राउजर या जो भी आप ब्राउजर यूज़ करते हूं इस परकार से यह सब्टलोड हो जाएगा तो मैंने यह डाउनलोड करके रखा है तो मैं यहां से इस सब्टल को ओपन कर लेता हूं ओपन करने के बाद में इस तरीके से आपके पास में जिप फाइल है लोगी इस जिफ फाइल पर रैट क्लिक करोगे एक्सट्राट फाइल पे क्लिक कर दोगी ओके कर दोगी तो आपकी यह जिफ फाइल है यह इस तरीके से एक्सट्राट हो जेंगी आपरा इकOS मेरे यहां पर ऑपन करने तो यहाँ पर इस परकार से open कर लेना है, open करने के बाद में आप यहाँ पर देख सकते है, el web लिखा हुआ है, तो यह el web लिखा हुआ है, तो यहाँ पर आपको right click करना है, और यहाँ पर run as administrator पर click कर देना है, जैसे ही आप यहाँ पर click करोगे, तो आपके सामने software इस परकार से install करने का option आजाएगा, तो आपको next कर लेना है, yes कर लेना है, और next कर लेना, next कर लेना, install पर क्लिक करना है, तो simple process है, ज्यादा कोई इसमें लपड़ा है नहीं install करने में, आप आसानी से इस तरीके से install कर लोगे, install करने के बाद में थोड़ा सा आपको यहाँ पर द्याना है, connect कर आप देख सकते हैं, यहाँ पर इस परकार से आ जाता है, तो आपको यहाँ पर one click install पर क्लिक करना है, तो यह simple तरीके से install हो जाता है, और यहाँ से finish कर लेना है, और यहाँ पर lunch EL web service आ रहा है, तो यहाँ पर finish करने के बाद में, यहाँ पर EL web service है, यह automatic open हो जाता है, और यहा यहाँ पर open नहीं होता है, तो EL web का desktop पर आइकन अजाता है, उसको open करके, यहाँ से minimize कर लेना है, यह इस software का अमारे इतना ही काम है, उसके बाद में, अमारे को क्या करना है, अपना dgpay light portal है, उसको open कर लेना है, open करने के बाद में, आपको यहाँ पर series पर click करना है, और atm पर click करोगे, तो m atm यहाँ पर micro atm लिखावा है, यहाँ से इस पर काहँ से transition करने के लिए portal open हो जाएगा, इसके बाद में, अमारे को क्या करना है, अपना m atm device से उसको अपने system के अंदर connect कर लेना है, तो मैंने connect कर लिया है, और मैं आपको दिखा देता हूँ, तो जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने m atm device को connect कर लिया है, और यहाँ पर pin लगा दिया है, और इस pin को मैंने अपने system के साथ में, यहाँ पर connect कर लिया है, तो अब m atm में आपको इस प्रकाश से on कर लेना है, on करने के बाद में आपको यहां से enter प्रेस करना है फिर यहां पर cancel बटन को प्रेस करना है जैसे यह matm cancel बटन आप प्रेस करोगे तो इसके अंदर इस परकार से pop up आज जाएगा तो आपको यहाँ पर दो नूमबर है, वो यहाँ से प्रेस कर देना है, उसके बाद में यहाँ पर एक नूमबर करना है USB लिए, तो यह USB मोड है, इसमें select होताएगा, इतना काम आपको इसके अंदर कर देना है, उसके बाद में आपको वापिस अपने system के अंदर यहाँ पर connect device पर क्लिक करना है, जैसे ही आप यहाँ पर connect device पर क्लिक करोगे, तो यहाँ पर device is ready to use आ जाएगा, तो इतना यह होने के बाद में हमारी MA team device है, यह अपने system के साथ में connect हो जाती है, उसके बाद में आपको यहाँ पर चाए balance inquiry करना हो, चाए cash withdrawal करना हो, आप आसनी से कर सकते हो तो मैं यहाँ पर cash withdrawal पर क्लिक करता हूँ, और आपको यह cash withdrawal करके दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर में amount है, जितना भी amount withdrawal करना है, उस amount को डाल देता हूँ, उसके बाद में यहाँ पर customer का mobile नमर लगा देना है, उसके बाद में आपको यहाँ पर insert card पर क्लिक करना है, जैसे कार्ड और यहां पर उपर है लेक्स्टॉप में भी इंसर्ट कार्ड लिखा हुआ जाएगा तो यहां पर हमारे को कार्ड है वो लगा देना है तो हम यहां पर कार्ड को लगा देते हैं तो मैंने यहाँ पर कार्ड लगा दिया है कार्ड लगने के बाद मैं यहाँ पर पिन मांगेगा तो मैं यहाँ पर पिन लगा देता हूं कि लिइघने के बाद में आपको यहुसे कर देंगे जैसे एंटर करोगे तो यहांपर प्रोसेसिंगळे हो जाएगी ऑनारे सिस्टीन के एंदा और यहांपर कॉंपलीट होते ही खालत वापस निकालने में गहांद यहां से card को निकाल देगे, जैसा ही निकालेंगे card को, यह लिस्कनेट होगा machine से card, तो यहां पर automatic है, automatic यहां पर successfully withdrawal आजाएगा, और यहां पर amount आजाएगा, और यहां पर receipt print करने का option आजाएगा, यहां पर download करने का option आजाएगा, तो हम यहां से download कर लेते हैं, और यहां पर हमारे last balance show नहीं करता है, तो आपको यहां पर print पर click कर देना है, जैसे ही आप print पर click होगे, तो आपके account में जितना भी last balance होगा, वो यहां पर show कर देगा, वो receipt के अंदर show करेगा, और portal के अंदर show नहीं करेगा, तो आपको यह द्यान रखना है, तो इस परकार से अगर आपकी device connect हो जाती है, तो कोई भी दिक्कत नहीं, अगर device connect नहीं होती है, तो आपको EL, जो software आपने install किया है, इसको वाफिस close करके open कर लेना है, open करने के बाद में office यहां से menuize कर लेना है, menuize करने के बाद में वाफिस connect करना है, तो बहुत ही असानी से हमारे system के अंदर MATM device है, वो connect हो जाती है, connect होने के बाद में हमारे system के अंदर जो transaction होता है, वो बहुत ही fast transaction हो जाता है, और payment है, hand to hand हमारे portal के अंदर आ जाता है, तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, इस वीडियो का आप लाइक जरूर करें, अपना दोस्तों हम शेयर जरूर करें, और आपके मन में कोई भी स्वाल है, तो comment करके पूछ सकते हैं, अगर आपके leasypay light portal के अंदर यहां प करना है, अगर आपका M ATM मैप नहीं है, तो भी आप वहां पर call करके map करवा सकते हैं, और यहां से आप ticket भी generate कर सकते हैं, help and support के अंदर जाके, पहले आपको ticket generate कर देना है, ticket generate करने के बाद में call कर देना है, जैसे ही आप call करोगे, तो वहां से customer care तो आपका DGP के अंदर यह ज Micro ATM का वीडियो देखना है, तो description में link मिल जाएगा, या पर channel पर आप वीडियो मिल जाएगा, मैंने उसके लिए पहले ही already वीडियो बना कर रखा है, कि कैसे DGP के अंदर Micro ATM का software install करना है, और कैसे connect करना है, और कैसे transaction करना है